जय हिंद दोस्तों, मैं वैशाली लोधी और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel free education पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम Current Affairs 2023 के लास्ट सिक्स मंथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो लेक्चर में मैंने जितने भी क्वेश्चन को ऐड किया है, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और अच्छे लेवल के हैं और सभी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम को देने जा रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को देख लीजिएगा, क्योंकि Current Affairs से लास्ट सिक्स मंथ के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। चलिए बिना किसी देरी के हम शुरुआत करते हैं सेशन की और बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। पहला हमारा क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से किस खिलाड़ी को सम्मानित किया गया? चिराग शेट्टी और Satwik Sairaj Rankireddy. Option number C उपर्युक्त दोनों बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोनों का संबंध याद रखिएगा बैडमिंटन खेल से है। किस खेल से है? बैडमिंटन खेल से है। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की हम बात करते हैं तो दोस्तों ये देश का सर्वोच्च खेल सम्मान है। इसको पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। और दोस्तों डेट याद रखिएगा, 6 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया। इंपॉर्टेंट है ये डेट, क्योंकि एक एग्जाम में सीधी की सीधी डेट पूछ ली गई थी कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कब किया। ऑप्शन में डेट मेंशन की गई थी। चलिए नेक्स्ट फैक्ट को डिस्कस करते हैं। परिवर्तित नाम के साथ अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो है इसके साथ में 25 लाख रुपए का नगद पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड की शुरुआत कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। और पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार विश्वनाथ आनंद को दिया गया था वर्ष उन्नीस सौ बानवे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप यानी कि एसपीजी के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा Alok Kumar Sharma, option number C. बात करते हैं एसपीजी की, तो इसकी स्थापना वर्ष 1985 में की गई थी और एसपीजी का मुख्यालय जो है ये न्यू दिल्ली में है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में एसपीजी का मुख्यालय है। Next question, ICC cricket world cup के इतिहास में टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? Angelo Mathews. Option number A is the correct answer.
दोस्तों, एंजेलो मैथ्यूज जो है ये श्रीलंका के क्रिकेटर हैं। क्रिकेट वर्ल्ड कप के इतिहास में टाइम आउट होने वाले ये दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। अभी तक क्रिकेट वर्ल्ड कप में कोई भी प्लेयर टाइम आउट नहीं हुआ, लेकिन एंजेलो मैथ्यूज जो है ये सदीरा के आउट होने के बाद मैदान में पहुंच ही रहे थे, लेकिन गलत हेलमेट की वजह से उन्हें मैदान में पहुंचने में देरी हो गई, जिससे उन्हें टाइम आउट दे दिया गया। दरअसल किसी बल्लेबाज के आउट होने के बाद अगला बल्लेबाज जो है ये तीन मिनट के अंदर क्रीज पर आना होता है। वहीं पर इस साल वर्ल्ड कप में ये जो समय है दो मिनट का रखा गया और एंजेलो मैथ्यूज जो है इस दो मिनट के अंदर क्रीज पर नहीं पहुंच सके। ये दो मिनट से इनको थोड़ा सा समय ज़्यादा हो गया था, इसीलिए इनको टाइम आउट दे दिया गया है। मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये बिल्कुल अच्छे से क्लियरली समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। नवंबर 2023 में जारी आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में कौन सा खिलाड़ी शीर्ष पर है? करेक्ट आंसर हो जाएगा Shubman Gill, option number A. दोस्तों, शुभमन गिल जो है ये आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में नंबर वन बैट्समैन बने हैं। वहीं पर अगर हम नंबर वन बॉलर की बात करते हैं तो ये भारत के खिलाड़ी मोहम्मद सिराज हैं। दोनों आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को ने गुजरात के किस पारंपरिक नृत्य को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया है? बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों, गुजरात का गरबा नृत्य जो है इसे यूनेस्को के द्वारा पारंपरिक अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, जिस प्रकार से लास्ट सिक्स मंथ के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, उसी प्रकार से अगर आप पूरे साल के Current Affairs के डिटेल क्वेश्चन को पढ़ना चाहते हैं या फिर Topic wise current affairs को पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी Current Affairs की ई बुक को बाय कर सकते हैं। हमारे चैनल की Current Affairs की ई बुक लॉन्च कर दी गई है आप सभी की डिमांड पर। जिस प्रकार से हम आपको यहाँ पर डिटेल Current Affairs पढ़ाते हैं, उसी प्रकार से हर एक प्रश्न डिटेल में दिया गया है इस बुक में। इस प्रकार की बुक आपको पूरे यूट्यूब पर या फिर मार्केट में कहीं पर भी नहीं मिलेगी, इसीलिए हम गारंटी से कह सकते हैं Current Affairs हमारी ई बुक जो है इसके बाहर नहीं पूछा जा सकता है। इसी के साथ में हम आपको बता देते हैं हमारे चैनल की Static GK की रामबाण ई बुक लॉन्च कर दी गई है और इसी के साथ में सामान्य विज्ञान की ई बुक जो है इसको भी लॉन्च कर दिया गया है। तीनों ई बुक की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहां से आप ई बुक को बाय कर सकते हैं। ई बुक को बाय करने में कोई भी दिक्कत परेशानी होती है तो एक नंबर नोट कर लीजिए, छियानवे तीस बयासी चौरानवे चौंसठ। इस WhatsApp No पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आपको तुरंत इस नंबर पर व्हाट्सएप पर रिस्पॉन्स किया जाएगा। याद रखिएगा ओनली व्हाट्सएप पर। चलिए अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने? दोस्तों ये हम 2024 जनवरी तक के डेटा की बात कर रहे हैं। आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी जो है बन गए हैं मिचेल स्टार्क। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस कर लेते हैं। आईपीएल खिलाड़ियों की नीलामी 19 दिसंबर 2023 को दुबई में संपन्न हुई। इस नीलामी में 13 देशों के 332 खिलाड़ी शामिल थे और दोस्तों वहीं पर आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क बने हैं। याद रखिएगा कहाँ के खिलाड़ी हैं, ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं मिचेल स्टार्क। इनको 24.75 करोड़ रुपए में कोलकाता नाइट राइडर्स के द्वारा खरीदा गया है। Next question, Indian Premier League यानी कि आईपीएल में सबसे महंगे भारतीय खिलाड़ी कौन बने? अभी हमने सबसे महंगे खिलाड़ी की बात की थी, अब हम बात कर रहे हैं सबसे महंगे भारतीय खिलाड़ी हर्षल पटेल बन गए हैं। B option is the correct answer. दोस्तों हर्षल पटेल जो है इनको पंजाब किंग्स के द्वारा, किसके द्वारा? पंजाब किंग्स के द्वारा 11.75 करोड़ रुपए में खरीदा गया है। Next question, hockey tournament Sultan Johor cup 2023 किसने जीता? जर्मनी ने। Option number A is the correct answer. दोस्तों जर्मनी ने ऑस्ट्रेलिया को पेनाल्टी शूटआउट में 3-1 से हराकर सुल्तान जोहर कप 2023 का खिताब जीत लिया। आयोजन कहां पर किया गया था सुल्तान जोहर कप 2023 का? मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में। कहां पर? मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर। यहाँ पर सुल्तान जोहर कप 2023 का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवंबर 2023 में जारी एफआईएच रैंकिंग में भारतीय महिला हॉकी टीम किस स्थान पर है? सिक्स पोजीशन पर। C option is the correct answer. बात करते हैं नंबर वन पर कौन है? नीदरलैंड की महिला हॉकी टीम। कहाँ की? नीदरलैंड की महिला हॉकी टीम जो है ये फर्स्ट नंबर पर है एफआईएच रैंकिंग में। भारत की जो महिला टीम है ये छठवें नंबर पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुष क्रिकेट एशिया कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता? भारत ने। A option is the correct answer. Important fact को डिस्कस करेंगे। भारत ने श्रीलंका को फाइनल मैच में 10 विकेट से हराकर एशिया कप 2023 का खिताब अपने नाम किया। आयोजन कहां पर किया गया था? श्रीलंका और पाकिस्तान दोनों देशों में संयुक्त रूप से इस टूर्नामेंट में हाइब्रिड मॉडल में होस्टिंग की गई है। हाइब्रिड मॉडल यानी एक से अधिक देश मिलकर किसी प्रतियोगिता का आयोजन करें उसे हाइब्रिड मोड कहा जाता है।
इस प्रतियोगिता के चार मैच जो हैं ये पाकिस्तान में और नौ मैच श्रीलंका में खेले गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 में किस देश या फिर संघ को जी ट्वेंटी का इक्कीसवां स्थायी सदस्य बनाया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अफ्रीकी संघ। अफ्रीकी यूनियन जो है दोस्तों, इसे जी ट्वेंटी का इक्कीसवां स्थायी सदस्य बनाया गया। आप सभी जानते हैं इक्कीसवां स्थायी सदस्य जो है ये अठारहवें सम्मेलन में बनाया गया है। अठारहवां सम्मेलन जो है इसकी अध्यक्षता अपने देश भारत को दी गई थी। भारत को याद रखिएगा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता पहली बार मिली है और इसे आयोजित किया गया था नई दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत मंडपम में। कहाँ पर आयोजित किया गया था? भारत मंडपम में आयोजित किया गया था जी ट्वेंटी के अठारहवें सम्मेलन के लिए। और इसी दौरान जी ट्वेंटी का इक्कीसवां स्थायी सदस्य अफ्रीकी यूनियन के लिए बनाया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस कर लेते हैं। अफ्रीकी यूनियन जो है इसमें पचपन देश शामिल है। स्थापना वर्ष 2002 में की गई थी। अफ्रीकी यूनियन का मुख्यालय इथियोपिया के अदीस अबाबा में है और इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं अजाली असोमनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट लॉन्च किया है? चीन देश ने। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड कितनी है? 1.2 टेराबाइट पर सेकंड की स्पीड दे रहा है ये इंटरनेट कनेक्शन और ये दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रतिवर्ष बाल दिवस कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को। A option is the correct answer. अब आप मुझको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जल्दी से बताइए बाल दिवस किसके लिए समर्पित है? दोस्तों बाल दिवस जो है ये हमारे देश में चाचा नेहरू कहे जाने वाले जवाहरलाल नेहरू जो हैं इनकी जयंती पर प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। वर्ष 2023 में इसकी थीम हर बच्चे के लिए हर अधिकार रही है। थीम को आप याद रखिएगा, किसके लिए मनाया जाता है ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन सा है? Option number C Finland. C option is the correct answer. दोस्तों जो फिनलैंड है ये वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स के अनुसार लगातार छठवें साल दुनिया का सबसे खुशहाल देश है। ये जो इंडेक्स है इसे किसने जारी किया है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क के द्वारा वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 को जारी किया गया। फिनलैंड लगातार, मैंने बताया अभी, छठे साल दुनिया का सबसे खुशहाल देश है।
भारत इस रैंकिंग में 126वें नंबर पर है। टॉप तीन देश की बात करते हैं, नंबर वन पर फिनलैंड है, दूसरे नंबर पर डेनमार्क है और तीसरे नंबर पर दोस्तों आइसलैंड है। ज़्यादा से ज़्यादा खुश रहने की कोशिश कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हैप्पी रहने की कोशिश कीजिए ताकि हम 126वीं पोजीशन से और ऊपर जा सकें। चलिए दोस्तों, इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे बोर्ड की पहली महिला चेयरपर्सन और सीईओ कौन बनी है? Jaya Verma Sinha. A option is the correct answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनडे क्रिकेट मैच में सबसे तेजी से तेरह हजार रन बनाकर सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने ब्रेक किया है? विराट कोहली ने। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या में कितने दिए जलाकर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 22 लाख। 22 लाख दियों को एक साथ जलाकर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है अभी हाल ही में अयोध्या में। आप सभी जानते हैं अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन कब है? 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है। ये भी आप याद रखिएगा, अयोध्या से रिलेट करता हुआ एक क्वेश्चन है। हाल ही में किसके द्वारा व्हाइट हाइड्रोजन खोजी गई है? फ्रांस के द्वारा। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस देश की प्रधानमंत्री शेख हसीना दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बनी है? दोस्तों दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख कौन बनी है? शेख हसीना, और ये बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात हुई है बांग्लादेश की, तो इसकी राजधानी क्या है? ढाका। करेंसी क्या है यहाँ की? टका। टका जो है ये बांग्लादेश की करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले बांग्लादेश से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को जान लेते हैं। बांग्लादेश जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है, अपने भारत देश का पड़ोसी देश है। राजधानी मैंने बताया ढाका है। मुद्रा क्या है? टका है। प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना वाजिद। वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? शहाबुद्दीन चुप्पू, जो कि 22वें नंबर के राष्ट्रपति हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? इमेज देखकर ही आप पहचान गए होंगे, ये नीरज चोपड़ा है। B option is the correct answer. बात करते हैं विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की। आयोजन हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में किया गया 19 से लेकर 27 अगस्त 2023 तक। 2023 में प्रतियोगिता का 19वां संस्करण था। पदक तालिका की बात करते हैं तो पहले स्थान पर अमेरिका रहा है कुल 29 पदक के साथ में।
भारत एक गोल्ड मेडल के साथ में 18वें स्थान पर है। दोस्तों, ये जो चैंपियनशिप है इसमें नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता और गोल्ड मेडल जीतने वाले ये पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं। नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक स्पर्धा में अट्ठासी दशमलव एक सात मीटर का थ्रो करके गोल्ड मेडल हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 यानी कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत की रैंकिंग क्या है? ऑप्शन नंबर सी एक सौ इकसठवीं। दोस्तों, भारत जो है ये विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में एक सौ इकसठवें नंबर पर है। बात करते हैं इसके जारीकर्ता कौन है। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स यानी कि आरएसएफ के द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को जारी किया जाता है। मीडिया की स्वतंत्रता के मामले में भारत 180 देशों में से एक सौ इकसठवें स्थान पर रहा है। वहीं पर दोस्तों अंतिम पायदान पर कौन है? उत्तर कोरिया है। वही बात कर लेते हैं 2022 में हम 150वें स्थान पर थे, लेकिन पिछड़कर अब एक सौ इकसठवें स्थान पर पहुंच गए हैं। पहले नंबर पर कौन है? नॉर्वे देश है। दूसरे नंबर पर आयरलैंड है और तीसरे नंबर पर डेनमार्क। भारत देश की स्थिति याद रखिएगा एक सौ इकसठवीं। इससे प्रीवियस भी आपको याद रखनी है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन प्रीवियस से भी पूछ ले जाते हैं। भारत देश 2022 में 150वें स्थान पर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई क्यू एयर की वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा बना है? नई दिल्ली। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दूसरे नंबर पर कौन है? पाकिस्तान का लाहौर शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पुस्तक सिंधिया और अठारह का विमोचन किया गया, इसके लेखक कौन है? राकेश पाठक। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली अंडर 23 महिला कुश्ती चैंपियन कौन बनी है? Ritika Hooda. A option is the correct answer. दोस्तों रितिका हुड्डा जो है ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? हरियाणा से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स में कितने नए सदस्य देश शामिल किए गए? दोस्तों ब्रिक्स में अभी हाल ही में छह नए सदस्य देशों को शामिल किया गया है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ब्रिक्स की बात करते हैं तो पहले से इसमें पांच कंट्री पांच देश शामिल थे, छह नए देशों को शामिल किया गया। इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर एक एक करके डिस्कस करेंगे क्योंकि ब्रिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक बन चुका है एग्जाम के पर्पज से। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 जो है इसका पंद्रहवां संस्करण था। आयोजन दक्षिण अफ्रीका के शहर जोहान्सबर्ग में किया गया। इस सम्मेलन में भारत की ओर से अध्यक्षता किसने की है? प्रधानमंत्री मोदी जी ने। दोस्तों 1 जनवरी 2024 से ब्रिक्स में छह नए सदस्य देश जो हैं इनको शामिल किया गया। कौन-कौन से देश हैं? अर्जेंटीना है, सऊदी अरब है, संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई, मिस्र, इथोपिया और ईरान, ये छह नए सदस्य देश शामिल किए गए। इससे पहले पांच सदस्य देश थे, ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। अब वर्तमान में कुल सदस्य देश कितने हो गए हैं? ग्यारह हो गए हैं। याद रखना है आपको पहले से सदस्य देश कौन से थे, वर्तमान में कौन से हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय मूल की किस लेखिका को 2023 का ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार प्रदान किया गया? नंदिनी दास के लिए सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों भारतीय मूल की लेखिका है नंदिनी दास, इन्हें 2023 का ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार दिया गया। इनकी पुस्तक courting India, England Mughal India and the origin of empire पुस्तक के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएस ओपन 2023 में पुरुष एकल यानी कि मेंस सिंगल्स का खिताब किसने जीता? सर्बिया के खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं पर बात करते हैं महिला एकल यानी कि वुमेन सिंगल की, तो ये कोको गॉफ ने जीता है जो कि अमेरिका की टेनिस खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने Formula One Brazilian Grand Prix 2023 जीता? मैक्स वर्स्टापेन ने। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जितने भी ग्रैंड प्रिक्स होते हैं मोस्टली मैक्स वर्स्टापेन के द्वारा जीते जाते हैं, तो आप अगर आंसर नहीं जानते हैं एग्जाम में तो एक तुक्का भी लगा सकते हैं मैक्स वर्स्टापेन के नाम पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश के सम्मान Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Greece. Greece देश का सर्वोच्च सम्मान है Grand Cross of the Order of Honour. प्रधानमंत्री मोदी जी को यह सम्मान ग्रीस की राष्ट्रपति कैटरीना सकेलारोपोलू के द्वारा दिया गया। ग्रीस यह सम्मान उन प्रतिष्ठित हस्तियों को प्रदान करता है जिन्होंने ग्रीस के कद को बढ़ाने में योगदान दिया है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी दिया है, तो इनको यह सम्मान प्रदान किया गया। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करते हैं। दोस्तों हाल ही में मोदी जी को बहुत से देशों के सर्वोच्च सम्मान दिए गए हैं। यहाँ से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। हम एक एक करके इनको डिस्कस कर लेते हैं। ग्रीस देश का सम्मान है Grand Cross of the Order of Honour Modi ji को दिया गया। फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान the Grand Cross of the Legion of Honour ये भी मोदी जी को दिया गया। इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको यहाँ से याद रखना है, मोदी जी इस सम्मान को पाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। मिस्र का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ नाइल, फिजी का सर्वोच्च सम्मान Companion of the Order of Fiji, Papua New Guinea का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Companion of the Order of Logohu और इसी के साथ में दोस्तों पलाऊ गणराज्य का अवार्ड जो है ये भी मोदी जी को प्रदान किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक क्वेश्चन बिल्कुल ही जनरेट किया जाएगा, इनको आपको याद रखना है। चाहे तो वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय को वर्ष 2023 में फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान सेवेलियर डे ला लीजन डोहिनूर मिला है? एन चंद्रशेखरन के लिए। B option is the correct answer. Bharat का पहला एआई स्कूल कहाँ पर खोला गया? केरल के तिरुवनंतपुरम में। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, केरल के तिरुवनंतपुरम में देश का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई स्कूल खोला गया। इसका उद्घाटन किसने किया? पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू। दोस्तों, ये जो स्कूल है इसमें मानव शिक्षकों के अलावा एआई टूल जो है इनकी मदद से बच्चों को पढ़ाया जाएगा और ये भारत का पहला एआई स्कूल है जो कि केरल के तिरुवनंतपुरम में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति गेको मिजोरामेंसिस की खोज किस राज्य में हुई है? मिजोरम में। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देश का पहला राष्ट्रीय बांध सुरक्षा केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? जयपुर में। जयपुर कहाँ पर है? राजस्थान राज्य में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल 2023 यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? चेन्नई सुपर किंग सीएसके ने। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस कर लेते हैं। विजेता रही है चेन्नई सुपर किंग्स। इसके कप्तान कौन थे? महेंद्र सिंह धोनी। उपविजेता रही है गुजरात टाइटंस, जो चेन्नई सुपर किंग्स है इसने गुजरात टाइटंस को हराकर विजेता का टाइटल हासिल किया है। गुजरात टाइटंस के कप्तान कौन थे? हार्दिक पांड्या। आयोजन कहां पर किया गया? भारत में। 2023 में आईपीएल का 16वां संस्करण था। और दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है, अब तक सीएसके जो है ये पांच बार आईपीएल का खिताब जीत चुकी है। सबसे पहले वर्ष 2010 में जीता, उसके बाद 2011 में, फिर 2018 में, 2021 में और अभी 2023 में आईपीएल का खिताब जो है ये सीएसके के द्वारा जीता गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, माघी मेला कहाँ पर आयोजित किया गया? दोस्तों माघी मेला जो है इसका आयोजन किया गया पंजाब में। वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? 126वें नंबर पर। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। 126वें नंबर से आपको याद रखना है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो है इसमें भी भारत 126वें नंबर पर है। मैंने आपको यहीं पर रिकॉल करा दिया, आप रिलेट करके पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छे से चीज़ों को याद रख सकेंगे। दोस्तों, institute for economic and peace के द्वारा जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में एक देशों में से भारत 126वें स्थान पर रहा है। टॉप पर आइसलैंड है, दूसरे नंबर पर डेनमार्क है और तीसरे नंबर पर आयरलैंड है। ग्लोबल पीस इंडेक्स में किसी देश में शांति के स्तर का आकलन किया जाता है, जैसे वहाँ पर हिंसा यानी कि वायलेंस कितना है या फिर हिंसा का डर कितना है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो दोस्तों भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क स्थापित किया गया केरल में। B option is the correct answer. Bharat के पहले ऐसे स्पेसक्राफ्ट का नाम बताइए जिसने अंतरिक्ष से पहली सेल्फी ली है। Option number A Aditya L one जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आदित्य एल वन भारत का ऐसा पहला स्पेसक्राफ्ट बन गया है जिसने अंतरिक्ष में जाकर अपनी पहली सेल्फी ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग राज्य बन गया है? Kerala. B option is the correct answer. देश का ऐसा पहला राज्य बन गया है केरल जहां पर पूरी तरह से बैंकिंग सेक्टर जो है ये डिजिटल हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की पहली पूरी तरह से डिजिटल पार्टी कौन सी बनी है? भारतीय जनता पार्टी। बीजेपी पार्टी जो है ये दुनिया की पहली पूरी तरह से डिजिटल पार्टी बन चुकी है। भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर कौन बनी है? Lance Naik Manju. D option is the correct answer. Bihar के किस जिले में थावे महोत्सव को आयोजित किया गया? गोपालगंज में। C option is the correct answer. पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस राज्य ने हॉट बैलून प्रोजेक्ट को शुरू किया है? दोस्तों हॉट बैलून प्रोजेक्ट को शुरू किया है हरियाणा ने। किस उद्देश्य से? पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी बनेगी? पहली सोलर सिटी मध्य प्रदेश के सांची को बनाया जाएगा। A option is the correct answer. चुनाव आयोग का नेशनल आइकन किसे बनाया गया? अभिनेता राजकुमार राव के लिए। C option is the correct answer. बात हुई है चुनाव आयोग की, तो इसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी। इसीलिए प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को हम राष्ट्रीय मतदाता दिवस यानी कि नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाते हैं। चुनाव आयोग का मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। Static GK से ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट होता है। वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 26 विपक्षी दलों ने राजनीतिक गठबंधन बनाया है, इसका नाम क्या रखा है? India. B option is the correct answer. FIFA महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? स्पेन ने। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों स्पेन ने इंग्लैंड को एक शून्य से हराकर फीफा महिला विश्व कप का खिताब अपने नाम किया। याद रखिएगा स्पेन जो है इसने पहली बार फीफा महिला विश्व कप का खिताब जीता है, इसलिए क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नाटो शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया? लिथुआनिया की राजधानी विल्नियस में। B option is the correct answer. NATO की बात हुई है तो इसका फुल फॉर्म होता है the North Atlantic Treaty Organisation, यानी कि उत्तरी एटलांटिक संधि संगठन। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनचास में हुई थी, 4 अप्रैल, डेट भी याद रख लीजिएगा। मुख्यालय कहाँ पर है? बेल्जियम की कैपिटल राजधानी ब्रुसेल्स में। सदस्य देश कितने हैं? इकतीस सदस्य देश हो गए हैं वर्तमान में। पहले 30 सदस्य देश थे, लेकिन हाल ही में इकतीसवां सदस्य देश जो है ये फिनलैंड के लिए बनाया गया है। फिनलैंड, फिनलैंड से आप रिकॉल कीजिए, अभी हमने फिनलैंड से रिलेटेड एक क्वेश्चन पढ़ा था। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो है इसमें फिनलैंड जो है ये पहले स्थान पर है, ये भी आपको याद रखना है। मैंने अभी बताया चीज़ों को आप रिलेट करके पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से चीज़ें आपको याद रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी को तेरहवीं महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया? ऑयल इंडिया लिमिटेड के लिए। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑयल इंडिया लिमिटेड कंपनी जो है इसे तेरहवीं महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया। स्थापना इसकी उन्नीस सौ उनसठ को हुई थी। मुख्यालय असम के दुलियाजान में है। चेयरमैन है वर्तमान में डॉक्टर रंजीत रत्न। इसके बाद में दोस्तों चौदहवीं नवरत्न कंपनी जो है ये ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के लिए बनाया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पुरुष खिलाड़ी को जुलाई 2023 का ICC player of the month award दिया गया? हम जुलाई 2023 की बात कर रहे हैं। इसमें ICC player of the month जो है ये इंग्लैंड के क्रिस वोक्स के लिए दिया गया था। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। वहीं पर हम बात करते हैं महिला श्रेणी का अवार्ड किसे दिया गया, जल्दी से बताइए। एशले गार्डनर के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? Ojas Deotale. C option is the correct answer. हाल ही में पीएम ई बस सेवा योजना को मंजूरी दी गई। इसके तहत देश के एक सौ उनहत्तर शहरों में कितनी इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएंगी? पूरी दस हजार। B option is the correct answer.
चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? काफ़ी ज़्यादा, जितने स्टार आप इसमें लगा सकते हैं लगा लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश अपना देश भारत बन गया है। C option is the correct answer. दोस्तों, अभी हमारे देश ने चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया था 14 जुलाई 2023 को और इसी की सफल लैंडिंग 23 अगस्त 2023 को हुई। इसी के साथ में भारत जो है ये चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल पर पहुंचने वाला पहला देश बन गया है दुनिया का। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है चंद्रमा पर पहुंचने वाला कौन सा देश बना है, चौथा देश बना है। दोनों क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, अच्छे से अलग-अलग याद रखना है। चलिए चंद्रयान थ्री से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं। चंद्रयान थ्री जो है इसे 14 जुलाई 2023 को दोपहर के दो बजकर पैंतीस मिनट पर लॉन्च किया गया। कहाँ से लॉन्च किया गया? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा, जो कि आंध्र प्रदेश के तिरुपति जिले में है, वहां पर इसरो के द्वारा मिशन चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया गया। उद्देश्य क्या था? चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करना, और ये उद्देश्य जो है इसे 23 अगस्त 2023 को शाम को छह बजकर चार मिनट पर हासिल भी कर लिया गया। कहाँ पर लैंड हुआ है? चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल पर। लैंडर दक्षिणी ध्रुव पर कितने दिनों तक सक्रिय रहा? एक चंद्र दिवस यानी कि पृथ्वी के 14 दिन के बराबर। रॉकेट किस किस रॉकेट की सहायता से भेजा गया था? एलवीएम मार्क थ्री की सहायता से, और इसे बाहुबली नाम दिया गया। थीम क्या थी? Science of the moon. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय खुफिया एजेंसी यानी कि रॉ के नए प्रमुख कौन बने हैं? Ravi Sinha. A option is the correct answer. Bharat का नवीनतम चौवनवा टाइगर रिजर्व कौन सा बना है? Veerangana Durgavati tiger reserve. B option यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो है ये मध्य प्रदेश में स्थित है। इससे पहले अभी हाल ही में तिरपनवा टाइगर रिजर्व जो है ये रानीपुर टाइगर रिजर्व बना था, जो कि उत्तर प्रदेश के चित्रकूट में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? Ravneet Kaur. A option is the correct answer. केंद्र सरकार ने भारत को 2025 तक टीबी मुक्त करने के लिए कौन सी योजना शुरू की है? निक्षय पोषण योजना। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक मोबाइल स्पीड के मामले में दुनिया में शीर्ष पर कौन सा देश है? कतर। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। वहीं पर हम बात करते हैं मोबाइल स्पीड के मामले में भारत कौन से नंबर पर है? तो दोस्तों भारत जो है ये साठवें नंबर पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन के द्वारा वर्ष 2023 में जारी दुनिया के महानतम स्थानों की सूची में भारत के किन स्थानों को शामिल किया गया?
उड़ीसा के मयूरभंज और लद्दाख दोनों को शामिल किया गया है। ऑप्शन नंबर सी उपर्युक्त दोनों, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर हम इनके क्रम की बात करते हैं कि ये टाइम मैगजीन के द्वारा जारी महानतम स्थानों की सूची में किस स्थान पर है, तो याद रखिएगा लद्दाख जो है ये इकतीसवें नंबर पर है और उड़ीसा का मयूरभंज बत्तीसवें नंबर पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? Petteri Orpo. A option is the correct answer. वैज्ञानिकों के अनुसार मानव इतिहास का सबसे गर्म महीना कौन सा रहा है? जुलाई 2023 का। डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 यानी कि वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? एक सौ सत्ताईसवें नंबर पर। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। टॉप पर यानी कि पहले नंबर पर कौन है? आइसलैंड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लिंडा याकारिनो किस सोशल मीडिया की नई सीईओ बनी है? ट्विटर की। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लिंडा याकारिनो जो है इन्होंने एलन मस्क को रिप्लेस किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन बने हैं? Pankaj Kumar Singh. D option is the correct answer. अगर हम बात करें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की, ये कौन है? जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइए। दोस्तों नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो है ये अजीत डोभाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैनुएला रोकाबोटे किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? इक्वेटोरियल गिनी की। डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाल ही में Mathrubhumi book of the year पुरस्कार 2023 किसने जीता? डॉक्टर पैगी मोहन ने। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। डॉक्टर पैगी मोहन जो है इनकी पुस्तक वंडर किंग एंड मर्चेंट्स के लिए इनको Mathrubhumi book of the year पुस्तक पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल का निधन 25 अप्रैल 2023 को हो गया? प्रकाश सिंह बादल जो हैं दोस्तों ये लगातार पंजाब के 5 बार मुख्यमंत्री रहे हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इन्हें वर्ष 2015 में भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित भी किया गया है। इंपॉर्टेंट है, हाल ही में इनका निधन हो गया है। वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 यानी कि डब्ल्यूपीएल 2023 की पहली चैंपियन टीम कौन बनी है? पहली चैंपियन टीम यानी कि दोस्तों वुमेन्स प्रीमियर लीग का ये फर्स्ट संस्करण था, फर्स्ट एडिशन था। पहली बार भारत में वुमेन्स प्रीमियर लीग को आयोजित किया गया।
पहली चैंपियन टीम मुंबई इंडियंस बनी है? डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे। मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को सात विकेट से हराकर डब्ल्यूपीएल 2023 का खिताब अपने नाम कर लिया। मैंने बताया पहला संस्करण है, आयोजन मुंबई में किया गया, पाँच टीमें शामिल हुई हैं। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इनको हम जान लेते हैं। ऑरेंज कैप का अवार्ड मेग लेनिंग के लिए दिया गया, जो कि दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेल रही थी। पर्पल कैप का अवार्ड जो है ये हेली मैथ्यूज के लिए दिया गया, ये मुंबई इंडियंस के लिए खेल रही थी। वहीं पर प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट जो है ये भी हेली मैथ्यूज को दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? एस एस दुबे ने। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों एस एस दुबे जो है इन्होंने भारती दास को रिप्लेस किया है। हाल ही में किस कंपनी के द्वारा भारत की पहली उपग्रह आधारित गीगा फाइबर सेवा शुरू की गई? रिलायंस जियो के द्वारा। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत का कौन सा पड़ोसी देश दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश बन गया है? दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश जो है म्यांमार बना है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी जानते हैं म्यांमार जो है ये भारत का पड़ोसी देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनता दल यानी कि जेडीयू पार्टी जो है इसके नए राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बने हैं? नीतीश कुमार। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नीतीश कुमार जो है आप सभी जानते हैं ये बिहार के मुख्यमंत्री हैं और इन्होंने राजीव रंजन को रिप्लेस किया है। याद रखिएगा ये जनता दल पार्टी के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता को इटली के प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान Order of Merit of the Italian Republic से सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा कबीर बेदी के लिए। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कबीर बेदी जो है ये प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेकाकॉर्न बनने वाला पहला भारतीय ब्रांड कौन सा बना? आईपीएल। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। डेकाकॉर्न होता क्या है? ऐसी कंपनी जिसकी वैल्यूएशन 10 अरब डॉलर से पार पहुँच जाए उसे डेकाकॉर्न का टैग दिया जाता है। हाल ही में आईपीएल जो है इसकी वैल्यूएशन वर्ष 2023 में 10.7 अरब डॉलर पहुँच चुकी है, इसीलिए ये भारत का पहला ब्रांड बन गया है जिसे डेकाकॉर्न का टैग दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी 2023-24 किसने जीती?
हरियाणा ने। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। हरियाणा ने राजस्थान को हराकर विजय हजारे ट्रॉफी को जीत लिया। BBC sports personality of the year 2023 किसे मिला? दोस्तों ये दिया गया है मैरी ईयरप्स के लिए, जो कि इंग्लैंड की गोलकीपर है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। किस संगीत समारोह में बारह तबला वादकों ने एक साथ तबला बजाया और यह record Guinness book of world record में दर्ज हुआ है? दोस्तों तानसेन संगीत समारोह में एक साथ बारह तबला वादकों ने एक साथ तबला बजाया और ये record Guinness book of world record में दर्ज हुआ है। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करते हैं। तानसेन संगीत समारोह जो है इसका आयोजन हर साल दिसंबर के महीने में ग्वालियर में किया जाता है। इसका आयोजन महान संगीतकार तानसेन की स्मृति में किया जाता है। 2023 में निन्यानवेवा तानसेन समारोह जो है आयोजित किया गया था और इसमें रिकॉर्ड बनाया गया। किस राज्य के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने 25 दिसंबर को तबला दिवस घोषित किया है? दोस्तों मोहन यादव जो है ये मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं हाल ही में और इन्होंने 25 दिसंबर को तबला दिवस घोषित कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निन्यानवे तानसेन संगीत समारोह 2023 में तानसेन सम्मान 2022 किसे दिया गया? तानसेन सम्मान जो है पंडित गणपति भट्ट के लिए दिया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? आर वैशाली। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आर वैशाली जो है ग्रैंड मास्टर का खिताब हासिल करने वाली चौरासीवीं खिलाड़ी और महिलाओं के क्रम में बात करें तो तीसरी महिला खिलाड़ी बन गई हैं। ग्रैंड मास्टर क्या होता है? विश्व शतरंज संगठन फिडे द्वारा शतरंज खिलाड़ियों को दी जाने वाली एक सर्वोच्च उपाधि है। भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? विश्वनाथ आनंद। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कई बार एग्जाम में रिपीट होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सियाचिन ग्लेशियर में ऑपरेशनल पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? Captain Fatima Waseem. A option यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ऑपरेशनल पोस्ट जो है उसे कहते हैं जहां से दुश्मन पर नजर रखी जाती है और अपनी सीमा की रक्षा की जाती है। इससे पहले कैप्टन शिवा चौहान जो है ये दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र में तैनात होने वाली भारतीय सेना की पहली महिला अधिकारी बनी थी। याद रखिएगा, युद्ध क्षेत्र में तैनात होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी थी? कैप्टन शिवा चौहान। और ऑपरेशनल पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली महिला कौन बनी है? फातिमा वसीम।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब में किस नदी की रेत में दुर्लभ धातु टेंटलम के भंडार खोजे गए हैं? दोस्तों टेंटलम जो है ये बहुत ही दुर्लभ धातु है, बहुत मुश्किल से प्राप्त होती है। इसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट जो होते हैं इनके सेमीकंडक्टर के निर्माण में किया जाता है। हाल ही में पंजाब में सतलुज नदी के किनारे, सतलुज नदी की जो रेत है इसमें दुर्लभ धातु टेंटलम जो है इसके कण खोजे गए हैं। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शब्द को वर्ष 2023 का Cambridge word of the year बनाया गया? हेलुसिनेट के लिए बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस पड़ोसी देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति 2023 आयोजित हुआ है? मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास जो है दोस्तों ये भारत और श्रीलंका के बीच में आयोजित किया गया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करते हैं। मित्र शक्ति 2023 ये 2023 में नौवां संस्करण रहा है मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास का। आयोजन पुणे के औंध में किया गया 16 से 29 नवंबर 2023 तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। जनजातीय गौरव दिवस पर प्रधानमंत्री मोदी ने जनजातीय समूहों के लिए चौबीस हजार करोड़ रुपए की किस योजना को लॉन्च किया है? पीएम पीवीटीजी विकास मिशन के लिए। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने जनजातीय गौरव दिवस जो कि 15 नवंबर 2023 को मनाया गया, इसके अवसर पर झारखंड में चौबीस हजार करोड़ रुपए की योजना पीएम पीवीटीजी डेवलपमेंट मिशन को लॉन्च किया। इसका उद्देश्य क्या है? विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों का सर्वांगीण विकास करना। आदिवासी समूहों में पीवीटीजीज जो है सबसे अधिक कमजोर हैं। वर्तमान में इस वर्ग में 75 जनजातीय समूह शामिल हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव जनवरी 2024 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? फरीदाबाद में। B option is the correct answer. Next question, विश्व दूरसंचार मानकीकरण असेंबली यानी कि डब्ल्यू टी एस ए की मेजबानी भारत किस वर्ष करेगा? वर्ष 2024 में। A option is the correct answer. Next question है, US customs and border protection data के अनुसार अक्टूबर 2022 से लेकर सितंबर 2023 तक अमेरिका में अवैध रूप से घुसने वाले कितने भारतीयों को गिरफ्तार किया गया? छियानवे हज़ार नौ सौ सत्रह। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के मेगा फूड इवेंट का दूसरा संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है?
नई दिल्ली के प्रगति मैदान में। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, नई दिल्ली के प्रगति मैदान में जो भारत मंडपम है, यहाँ पर वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के मेगा फूड इवेंट का दूसरा संस्करण आयोजित हुआ। दोस्तों, भारत मंडपम से आपको एक और चीज़ याद आ रही होगी, यहीं पर जी ट्वेंटी का वार्षिक शिखर सम्मेलन जो है अठारहवां संस्करण, जिसकी अध्यक्षता भारत को दी गई थी, इसे भी आयोजित किया गया। जी ट्वेंटी याद रखिएगा, जी ट्वेंटी का इक्कीसवां स्थायी सदस्य हाल ही में किसे बनाया गया है? अफ्रीकी यूनियन के लिए। चीज़ों को आप रिलेट करके पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से आपको याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री मोदी तीसरी बार श्री सोमनाथ ट्रस्ट यानी कि एसएसटी के अध्यक्ष चुने गए हैं। इस वर्ष इनका कितने वर्ष का कार्यकाल होगा? दोस्तों, पाँच वर्ष। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोमनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? गुजरात राज्य में स्थित है। कहाँ है? गुजरात राज्य में। और ये शंकर जी के जो बारह ज्योतिर्लिंग हैं इनमें से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया की सबसे गहरी प्रयोगशाला कहाँ बनाई गई? चीन देश में। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, दुनिया की सबसे गहरी प्रयोगशाला चीन के सिचुआन प्रांत में बनाई गई है। ये जो प्रयोगशाला है ब्रह्मांड के सबसे बड़े अनसुलझे रहस्य डार्क मैटर का अध्ययन करने के लिए बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय और अमेरिकी सेना के बीच युद्धाभ्यास वज्र प्रहार 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ? मेघालय के उमरोई में। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम डिस्कस कर लेते हैं। वज्र प्रहार 2023 संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका की सेना के बीच में आयोजित किया गया। आयोजन कहाँ पर हुआ? मेघालय के उमरोई में 21 नवंबर से 11 दिसंबर 2023 तक। 2023 में इस सैन्य अभ्यास का चौदहवां संस्करण था। शुरुआत 2010 से की गई। दोस्तों, भारत और अमेरिका के बीच होने वाले कुछ युद्धाभ्यास, फेमस युद्धाभ्यास जो हैं, इनको हम डिस्कस कर लेते हैं। वज्र प्रहार दोनों देशों की दल सेना के बीच में आयोजित होता है। युद्धाभ्यास सेना अभ्यास जो है ये भी दल सेना के बीच में आयोजित किया जाता है। और मालाबार सैन्य अभ्यास जो है ये दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच में आयोजित किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास विनबैक्स 23 आयोजित किया गया? विनबैक्स 23 सैन्य अभ्यास जो है ये भारत और वियतनाम के बीच में आयोजित किया गया। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी कि सीसीपीआई 2024 में भारत किस स्थान पर रहा है? सातवें नंबर पर। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, German Watch New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क के द्वारा जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जारी किया जाता है। यह सूचकांक देशों के जलवायु संरक्षण प्रदर्शन को मापता है। दोस्तों, चार श्रेणियों का मूल्यांकन करके इसे तैयार किया जाता है। पहले नंबर पर ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन है, नवीनीकरण ऊर्जा, ऊर्जा का उपयोग और जलवायु नीति। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जो है इसमें प्रथम तीन स्थान जो है ये खाली रखे गए हैं। क्यों? क्योंकि किसी भी देश ने सूचकांक की सभी श्रेणियों में इतना बेहतर प्रदर्शन नहीं किया है कि उन्हें पहले तीन स्थान पर रखा जाए। तो पहले, दूसरे और तीसरे स्थान जो है इन्हें खाली छोड़ दिया गया है। चौथे नंबर पर डेनमार्क है, पांचवें नंबर पर एस्टोनिया है, छठवें नंबर पर फिलीपींस और सातवें नंबर पर अपना देश भारत है। सभी की रैंकिंग आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 के विजेता का नाम बताइए। नीलम सरन गौर। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, अंग्रेजी की प्रसिद्ध उपन्यासकार नीलम शरण गौर को रिक्वियम इन राग जानकी उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। ये उत्तर प्रदेश के प्रयागराज की रहने वाली हैं। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम है, उसके Current Affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए बात कर लेते हैं साहित्य अकादमी पुरस्कार की। तो 2022 के जो पुरस्कार हैं इनकी घोषणा कर दी गई है। साहित्य अकादमी पुरस्कार याद रखिएगा, आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं के अलावा राजस्थानी और अंग्रेजी यानी कि कुल मिलाकर 24 भाषाओं के लिए दिया जाता है। साहित्य अकादमी पुरस्कार की जो स्थापना है ये वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। 2023 के विजेताओं की सूची की हम बात कर लेते हैं तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट ही आपको याद रखनी है, जैसे कि हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, संस्कृत और मैथिली। हिंदी के लिए दिया गया है संजीव के लिए, इनकी रचना मुझे पहचानो के लिए। अंग्रेजी के लिए दिया गया है नीलम सरन गौर के लिए, उर्दू के लिए सादिका नवाब सहेर के लिए, संस्कृत के लिए अरुण रंजन मिश्र के लिए और वहीं पर मैथिली भाषी भाषा जो है इसके लिए वासुकी नाथ झा के लिए दिया गया, इनकी कृति बोध संकेतन के लिए जो कि एक निबंध रचना है। ये इन सभी की आपको कृति भी याद रखनी है। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं नोट्स बनाने के लिए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। साहित्य अकादमी में हिंदी भाषा के लिए बाल साहित्य पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों सूर्यनाथ सिंह। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सूर्यनाथ सिंह जो है, इनकी रचना है कौतुक ऐप। इस पुस्तक के लिए इनको बाल साहित्य पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2023 किस लेखक को दिया गया है? अतुल कुमार राय के लिए। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अतुल कुमार राय की रचना है चांदपुर की चंदा। इसके लिए इनको हिंदी भाषा का साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया। दोस्तों युवा पुरस्कार जो हैं ये भी 24 भाषाओं में दिए जाते हैं। हिंदी के लिए अतुल कुमार राय के लिए दिया गया है, अंग्रेजी के लिए अनिरुद्ध कनी शेट्टी के लिए दिया गया है, उर्दू के लिए तौसीफ बरेलवी के लिए दिया गया है और वहीं पर दोस्तों संस्कृत के लिए मधुसूदन मिश्र के लिए दिया गया है। इनकी कृति भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के राष्ट्रपति गणतंत्र दिवस समारोह 2024 में शामिल नहीं होंगे जिन्हें भारत की ओर से मुख्य अतिथि बनने का निमंत्रण न्योता भेजा गया था? दोस्तों अपने देश के द्वारा यूएसए के राष्ट्रपति जो बाइडेन को न्योता भेजा गया था, लेकिन ये किसी कारणवश भारत नहीं आ सकेंगे। यहाँ पर सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इससे पहले 2023 की अगर हम बात करें तो 2023 में मुख्य अतिथि कौन थे? मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फताह अल सीसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं जो कि इस क्वेश्चन से रिलेट करता हुआ है। बाइडेन के इनकार करने के बाद भारत सरकार ने किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस समारोह 2024 का मुख्य अतिथि बनाया है? फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुअल मैक्रो के लिए। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों पचहत्तरवें रिपब्लिक डे 26 जनवरी 2024 पर फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुअल मैक्रो मुख्य अतिथि होंगे। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने? दोस्तों दिसंबर में बहुत से राज्यों में चुनाव हुए हैं 2023 में और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हेर फेर हुई है मुख्यमंत्री पद पर। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं doctor Mohan Yadav. C option यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों, मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनी है। बात करते हैं मध्य प्रदेश की राजधानी की, तो ये भोपाल है। मुख्यमंत्री बने हैं डॉक्टर मोहन यादव, जो कि उज्जैन दक्षिण सीट से आए हैं। उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल और जगदीश देवड़ा के लिए बनाया गया है। विधानसभा अध्यक्ष नरेंद्र सिंह तोमर बने हैं और वहीं पर राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। इसी क्रम में एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? Bhajan Lal Sharma. B option right answer हो जाएगा। राजस्थान में भी बीजेपी की सरकार बनी है। राजधानी है जयपुर। मुख्यमंत्री बने हैं भजन लाल शर्मा, जो कि सांगानेर सीट से आए हुए हैं। उप मुख्यमंत्री हैं दिया कुमारी और प्रेमचंद्र बैरवा। विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी के लिए बनाया गया है और राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। छत्तीसगढ़ के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री कौन बने? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विष्णुदेव साय। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर। यहाँ पर भी बीजेपी की सरकार बनी है। मुख्यमंत्री हैं विष्णुदेव साय, जो कि कुनकुरी विधानसभा सीट से आए हुए हैं। उप मुख्यमंत्री हैं अरुण साव और दूसरे हैं विजय शर्मा। विधानसभा अध्यक्ष हैं रमन सिंह और राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तेलंगाना राज्य के नए मुख्यमंत्री का नाम बताइए। दोस्तों, हम कई बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर चुके हैं, कई बार आपके लिए पढ़ा चुके हैं, सभी क्वेश्चन के आंसर आप जानते हैं। जल्दी से कमेंट सेक्शन में अपने आंसर लगाइए। तेलंगाना राज्य के नए मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी बन गए हैं। बी ऑप्शन भैया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेलंगाना, यहाँ पर कांग्रेस की सरकार बनी है, राजधानी है हैदराबाद। नए मुख्यमंत्री बने हैं रेवंत रेड्डी, जो कि कोंडांगल सीट से आए हुए हैं। और दोस्तों, उप मुख्यमंत्री एक ही बनाए गए हैं। जहां पर बीजेपी की सरकार बनी है ना, वहां पर दोस्तों सब जगह दो दो उप मुख्यमंत्री बने हैं। कांग्रेस की सरकार बनी है तेलंगाना में, एक उप मुख्यमंत्री बने हैं मल्लू भट्टी विक्रमार्क। विधानसभा अध्यक्ष गद्दाम प्रसाद कुमार के लिए बनाया गया और विजय सॉरी राज्यपाल जो हैं ये तमिलिसाई सौंदरराजन है। मिजोरम के नए मुख्यमंत्री लाल दोहोमा बन गए हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर ZPM पार्टी यानी कि जोरम पीपल्स मूवमेंट की सरकार बनी है। राजधानी है आइजोल। मुख्यमंत्री बने हैं लाल दोहोमा, जो कि सरचिप विधानसभा सीट से आए हुए हैं। उप मुख्यमंत्री सब दंगा के लिए बनाया गया है और विधानसभा अध्यक्ष जो हैं ये लाल बियाकजामा बने हैं। राज्यपाल कौन है? हरि बाबू कंबमपति। चलिए नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन का पर्सन ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना गया?
दोस्तों, टेलर स्विफ्ट के लिए चुना गया है person of the year 2023 Time magazine के द्वारा। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन है टेलर स्विफ्ट? अमेरिका की फेमस म्यूजिक आर्टिस्ट है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर हमने last six month current affairs के most important hundred plus question को डिस्कस किया है। इसी प्रकार से पूरे साल का डिटेल Current Affairs पढ़ना चाहते हैं, पाँच हज़ार से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यूज को पढ़ना चाहते हैं, Topic wise current affairs को पढ़ना चाहते हैं, तो मैं फिर से आपको याद दिला देती हूँ, आप हमारी ई बुक को जल्दी से बाय कर लें। गारंटी से हम कह सकते हैं Current Affairs इस ई बुक से बाहर नहीं देखने को मिलेगा और इतना डिटेल Current Affairs जो है आपको किसी भी ई बुक या फिर बुक में पढ़ने के लिए नहीं मिलेगा। इसी के साथ में हमारी रामबाण Static GK की जो बुक है ये लॉन्च कर दी गई है। मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ। इसमें भारत का भूगोल, विश्व का भूगोल, भारत का इतिहास, इतिहास के तीनों पार्ट दिए गए हैं, भारत का संविधान है, भारतीय अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान के भी तीनों पार्ट और कंप्यूटर जीके यानी कि Static GK के जितने विषय हैं उन सभी के 5000 से ज़्यादा क्वेश्चन इस ई बुक में आपके लिए दिए गए हैं, जो कि बार-बार एग्जाम में रिपीट होते आए हैं पंद्रह सालों से। दोस्तों, इसी के साथ में साइंस की अगर ई बुक को आप बाय करना चाहते हैं तो इन तीनों ई बुक की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहां से ई बुक को आप बाय कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत परेशानी होती है ई बुक को बाय करने में तो एक नंबर नोट कर लीजिए, छियानवे तीस बयासी चौरानवे चौंसठ। इस WhatsApp No पर आप हमसे कांटेक्ट करेंगे तो व्हाट्स आप फ़ोन पे या फिर पेटीएम के थ्रू भी तुरंत ई बुक को बाय कर सकते हैं। अगर कोई भी क्वारी होती है तो इस WhatsApp No पर याद रखिएगा, सिर्फ WhatsApp No है, आप तुरंत हमसे कांटेक्ट करेंगे, आपको रिस्पॉन्स किया जाएगा। चलिए, अब आपके लिए एक चैलेंजिंग क्वेश्चन रखा गया है। अगर आपने वीडियो को बहुत अच्छे से ध्यान से देखा है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप हमको कमेंट सेक्शन में दे पाएंगे और आप अपनी पढ़ाई का और तैयारी का अंदाज़ा भी लगा पाएंगे। चलिए, क्वेश्चन है, 26 विपक्षी दलों ने राजनीतिक गठबंधन बनाया, इसका नाम क्या रखा है? आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, मेरी मेहनत अच्छी लगी हो, क्वेश्चन का सिलेक्शन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए, पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़, बहुत से लोगों का भरोसा है इस चैनल पर, इसी प्रकार से आप भी अपना भरोसा बताएं और चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि आपको और हमारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है ये जल्दी से जल्दी मिल सकें। इसके लिए आपको बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना होगा ताकि जो नए आने वाले वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सकें।
और दोस्तों, इसी प्रकार के मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर देखें, वहाँ पर सभी सब्जेक्ट की मैराथन आपके लिए मिल जाएंगी। उन मैराथन को देख लें क्योंकि एग्ज़ाम पर्पज़ से वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सभी जितने भी क्वेश्चन आपने पढ़े हैं, जितने क्वेश्चन की तैयारी सब विषय की आपने की है, उसका एक क्विक एंड फास्ट रिवीजन आप हमारी मैराथन से कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।